जैसे कि आप देख सकते हैं, ये हमारे हाथ में vitamin E का कैप्सूल है, जो काफ़ी अच्छा कैप्सूल माना जाता है। यदि आपके बाल झड़ रहे हैं, टूट रहे हैं, रूसी हो गया, डेंड्रफ हो गया, दो मुँहे बाल हो गया है, बाल झड़ना रुक ही नहीं रहा है, रूसी रुक ही नहीं रहा है, आप बालों झड़ने से परेशान हो चुके हैं एकदम, तो आप इस कैप्सूल को एक बार ट्राई ज़रूर करें। इस कैप्सूल को ट्राई करने से क्या होता है, आपके बालों का झड़ना जो है रुक जाता है, रूसी ख़त्म हो जाता है और जो भी दो मुँहे बाल होता है उसे भी ये दूर कर देता है, बालों का सफ़ेदी जो है ठीक करता है, बाल को स्ट्रॉन्ग में स्ट्रॉन्ग, मजबूत में मजबूत और घना में घना vitamin E का टेबलेट मनाता है। जैसे आप बहुत सारा वीडियो में देखे होंगे कि vitamin E का टेबलेट को यूज़ करने से आपके बाल का ग्रोथ जो है काफ़ी अच्छा हो जाता है और रूसी भी ठीक हो जाता है। तो सेम टू सेम आपको हम वही चीज़ बताएंगे, कुछ हट के बताएंगे कि आप जब इस ऑयल को, इस vitamin E का कैप्सूल को जब आप यूज़ करें तो आपको का, काफ़ी अच्छा बेनिफिट होए। तो सभी वीडियो में आप देखते होंगे नारियल ऑयल लेता है। आपको नारियल ऑयल परचेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपके घर में ये फॉर्चून का तेल जो है, कच्ची घनी मस्टर्ड ऑयल, इसे ही आप थोड़ा सा ले ले, एक कचोरे में थोड़ा सा आप ऑयल ले लें, ये मस्टर्ड ऑयल ही ले ले। आपको दूसरा ऑयल परचेस करने का कोई ज़रूरत नहीं है, झूठ का पैसा खर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसको हल्का सा आप जितने बालों है, बालों के लेंथ के हिसाब से आप ऑयल, मस्टर्ड ऑयल ले लें। लेने के बाद इसको अच्छी तरीके से आप बंद कर दीजिए कि गिरे ना। उसके बाद में आपको क्या करना है कि ये जो vitamin E का टेबलेट है, अच्छा vitamin E का टेबलेट कौन सा कंपनी का ले वो भी हम आपको बता देते हैं। evion का लीजिएगा, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है E V I O N, evion, और ये आपको एक पत्ता यानी कि दस टेबलेट छत्तीस रुपये में मिल जाता है। ये किसी भी मेडिकल शॉप में आप जाइएगा, एक पत्ता छत्तीस रुपये में आपको दे देगा। पैंतीस रुपये भी बोलिएगा तो आपको एक पत्ता evion कंपनी चार सौ एम जी का आपको दे देता है। चार सौ एम जी के लिए काफ़ी अच्छा बेनिफिट होता है। चार सौ एम जी यूज़ करना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, आपको सबसे ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो देखिए आपको इसमें से एक कैप्सूल ले लेना है, एक कैप्सूल निकाल लेना है। एक कैप्सूल चलिए निकालते हैं हम। एक कैप्सूल आपको लेना है, तो ऐसे आप खाली प्रेस कीजिएगा, निकल जाएगा। देखिए प्रेस करने पर ही इसका एक कैप्सूल निकल गया। और एक कैप्सूल एकदम जेली का जैसा होता है, जेली जैसा होता है ना, उस तरह एक कैप्सूल होता है। देखिए जेली का जैसा पूरा एक कैप्सूल है और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है और खूबसूरत लगता है। देखिए जेली के जैसा। इसको क्या करना है, थोड़ा सा प्रेस कीजिएगा तो ये फट जाएगा। थोड़ा सा प्रेस करके यहाँ पर रख देना है।
और इसमें क्या करना है, मिला देना है। अगर इस तरह से प्रेस नहीं होता है तो आप इसको क्या कर सकते हैं, इसको हल्का सा आप किसी भी नुकीले चीज़ से इसको हल्का सा छेदा कर लें। छेदा कर लेने के बाद में जैसे आप देख सकते हैं हम छेदा कर लिया, अब इसमें गिरा देना है। देखिए गिर रहा है, इस सारा इसमें मिला देना है। एक टेबलेट आपको इसमें मिला देना है। आप चाहे तो दो टेबलेट भी मिला सकता है कैप्सूल। इसको आपको मिला देना है। काफ़ी अच्छा बेनिफिट होता है इसको मिलाकर। आपको करना क्या है, जैसे आप मिलाए सादा हो गया, इसमें देख सकते हैं ख़त्म हो चुका है, इसको आपको फेंक देना है। ठीक है, इसको फेंक दिए हमने। अब इसको क्या करना है, आपको कुछ करना नहीं है, इसको आपको मिला देना है अच्छी तरीके से, उंगलियों की सहायता से आपको अच्छी तरीके से इसको मिला दीजिए। अच्छी तरीके से मिलाने से आप बाहर से जो सरसों का तेल है, सरसों का तेल तो आपको घर में ही मिल जाएगा। बाहर से आप नारियल का तेल जो परचेस करके लाइएगा, उससे अच्छा आप सरसों का तेल में ही आप vitamin e का कैप्सूल मिलाकर आप लगा सकते हैं, आपका पैसा भी बच जाएगा और उससे ज़्यादा बेनिफिट देगा। आप देखते होंगे कि शुरुआत में मस्टर्ड ऑयल ही, सरसों का तेल ही सभी लोग, औरत से लेके बच्चा तक, बूढ़ा जवान सब ये सरसों का तेल ही लगाया जाता था और सरसों का तेल ही से बाल मजबूत में मजबूत, घने में घने और काले में काले होते थे। उसी तरह आपको नारियल के तेल किनने की कोई ज़रूरत नहीं है। यदि है तो आप यूज़ कर सकते हैं, नहीं है तो परचेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप घर के अपने घर में जो यूज़ करते हैं सब्जी के लिए, वही मस्टर्ड ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं अपने बालों के लिए। तो चलिए ये हो गया, पैक हो गया। इसमें एक vitamin e मिला देंगे, ई का कैप्सूल मिला दिए हमने। और मिलाने के बाद इसमें इसको क्या करना है, आपके बालों के जड़ों में लगाना है। बालों के जड़ों में ये ऑयल को यूज़ कर लेना है, बालों के जड़ों में इस ऑयल को यूज़ करना है। जैसे हम आपको बता देते हैं, ये है बाल, ठीक है, इसके जड़ों में आपको इस तरह इस तरह करके यूज़ करना है। इसको यूज़ करने के बाद में रात्रि समय में यूज़ करना है। इसको यूज़ करने के बाद में अच्छी तरीके से मसाज पाँच मिनट कर देना है। पाँच मिनट मसाज करने के बाद में आपको छोड़ देना है, ओवरनाइट इसको छोड़ देना है। और छोड़ने के बाद में मॉर्निंग में किसी भी हर्बल शैम्पू से आपको हेड वॉश, बालों का वॉश कर लेना है। काफ़ी अच्छा बेनिफिट देता है, काफ़ी अच्छा बेनिफिट आपको देगा। आपको बालों में शाइनी आ जाएगा, हेयर फॉल जो है एकदम हेयर फॉल धीरे धीरे कंट्रोल होना स्टार्ट हो जाएगा, बालों का झड़ना कंट्रोल होना स्टार्ट हो जाएगा, रूसी कंट्रोल होना स्टार्ट हो जाएगा और सादा बाल जो है धीरे धीरे काला होने लगेगा और बाल में मजबूती देखने लगी है कि बाल मजबूत होने लग गया इस विटामिन से, ऑयल से, और आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट भी होने लग गया। तो इसको आप दो चीज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं, आप अपने स्किन के लिए भी, अपने hair के लिए भी। और इसको आप खा भी सकते हैं, रोज़ रात में एक कैप्सूल आप ले सकते हैं और एक कैप्सूल क्या करें आप अपने बालों में यूज़ करने के लिए लगा सकते हैं। तो ये दो चीज़ एक बार में आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, खाने से भी और आपको लगाने से भी। तो लगाना तो आपको हफ्ता में एक बार ही लगाना है, और कैप्सूल रोज़ आप एक मतलब एक गोली आप कैप्सूल रोज़ एक खा सकते हैं। 400 सौ एम जी का है, काफ़ी अच्छा बेनिफिट होता है। आपको अंदर से भी बेनिफिट देगा और बाहर से भी बेनिफिट देगा। तो यदि आपको इस वीडियो में कोई भी चीज़ पूछना होता हो तो हमसे ज़रूर कमेंट बॉक्स में संपर्क कीजिएगा, मैं ज़रूर बताऊंगा कि हाँ इसमें क्या फॉल्ट हुआ और कैसे कैसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसे। हाँ, इसका प्राइस है छत्तीस रुपये, मैंने पहले से भी बोला है। और आप लीजिएगा तो evion का ही लीजिएगा, evion कंपनी अच्छा होता है, evion 400 सौ एम जी का लीजिएगा। सो थैंक यू. यदि कोई चीज़ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जाके पूछ सकते हैं। और इस ऑयल को हमने अभी रखा है अपने बालों में, थोड़ी देर के बाद में इस्तेमाल करेंगे, इसलिए मैं अपने बालों को लेंथ के हिसाब से इस ऑयल को लिया है। मैं अपने बालों को छोटा-छोटा किया हूँ, एकदम छोटा-छोटा करके रखा हूँ और उसको ऑयल को अच्छी तरीके से लगा लेंगे। इसमें से कुछ उबर भी जाएगा, निकल भी जाएगा, बच भी जाएगा, उस ऑयल को निकाल के लगाना है। तो घनी ऑयल तो आपको घर में ही मिल जाएगा। vitamin E का कैप्सूल केवल आपको लेना होगा और एक छोटा सा कचौरा ऐसा लेना है और इसमें अपने बालों को लेंथ के हिसाब से ऑयल इसमें डालना है। डालने के बाद में vitamin E का कैप्सूल, बाल आपका ज़्यादा लंबा है तो आप इसमें दो कैप्सूल मिला दें और छोटा है तो एक कैप्सूल भी आप मिलाइएगा तो काम चल जाएगा। सो थैंक यू. कोई भी चीज़ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और कोई भी चीज़ जानकारी लेना है आपको तो देख सकते हैं, पूछ सकते हैं। और मेरा इस वीडियो, इस चैनल का वीडियो और भी सारा है हेयर फॉल के ऊपर में, आप उसे भी जाके देख सकते हैं। So thank you, bye bye.